हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Saraswati English classes में। मैं Sameer Singh एक बार फिर से लेकर आया हूँ आज आपके लिए एक शानदार शॉर्ट स्टोरी लिखा है KATHERINE MANSFIELD महोदया ने, जिसका नाम है THE FLY। इस स्टोरी को बहुत ही अच्छे तरीके से लिखा है कैथरीन महोदया ने और मैं कोशिश करूंगा कि आपको अच्छे से समझा सकूं, न केवल स्टोरी की समरी को बल्कि उसके थीम को, पॉइंट ऑफ व्यू को, उसके अलावा बहुत सारे पॉइंट्स जो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, चाहे आप अकेडमिक से रिलेटेड हो, ग्रेजुएशन पीजी के लिए आप इसको पढ़ना चाहते हो या आप तैयारी करना चाहते हो, आप तैयारी कर रहे हो UP TGT, PGT, LBS, KVS, D triple S B, NET JRF या कोई भी इंग्लिश से, से रिलेटेड जॉब के लिए बेहद खास होने वाला है, इसलिए बिना स्किप किए इसको देखने की कोशिश करिएगा। देखिए, ये THE FLY जो है ना वो 1922 में लिखी गई KATHERINE MANSFIELD के द्वारा और ये पेरिस में लिखी गई। मैंने यहाँ पेरिस का जिक्र इसलिए किया है क्योंकि ये खास है, क्योंकि इस स्टोरी में तीन सिटीज़ का जिक्र किया गया है। तीनों के बारे में जानना आपको बहुत ही आवश्यक है। अगर पूछा जाए एग्जाम में which three cities या which two cities have been mention the story THE FLY, तो आपको ये पता होना चाहिए कि कौन-कौन से सिटीज़ इसमें मेंशन है। तो पेरिस का जिक्र यहाँ पर है, नेक इसलिए नहीं क्योंकि ये पेरिस में, आ, लिख रही हैं, बल्कि पेरिस इनका जुड़ाव भी था। ये उस समय पेरिस में थी। पेरिस, आ, में रहने के कारण इन्होंने इस स्टोरी में पेरिस या फ्रांस को भी लिखा हुआ है। इसके अलावा इनकी शादी चुकी हुई थी, आ, इंग्लैंड में, लंदन में, इनके हस्बैंड मिडल्टन मरी महोदय से। तो मिडल्टन मरी महोदय, अ, इंग्लैंड के थे, लंदन के थे, इसलिए लंदन का भी जिक्र किया है इ-, इन महोदया ने इस स्टोरी में। तो मेन जो सेटिंग है ना वो लंदन की है, जिसको the city के नाम से जानते हैं। तो स्टोरी में the city जहाँ भी आएगा वो लंदन है। तो लंदन का जिक्र है इसमें, पेरिस का जिक्र है इसमें, और एक और सिटी का जिक्र है जो है बेल्जियम। ठीक है, बेल्जियम का जिक्र क्यों किया गया है, पेरिस का जिक्र क्यों किया गया है, वो स्टोरी में हम चलेंगे तब कंफर्म करेंगे, तो ध्यान से देखते रहिएगा इसे। It was first published in the Nation and Athenaeum. ये the nation and Athenaeum, Athenaeum जो है ना वो एक वीकली न्यूज़पेपर था उस समय का, उसमें ये 18 मार्च 1922 में पब्लिश किया गया। और फिर इसके बाद ये the Dove's Nest and other stories 1923, जो कि ये, आ, ये जो है ये कलेक्शन ऑफ शॉर्ट स्टोरीज है, उसमें ही पब्लिश हुआ फिर से। लेकिन इस बार 1923 में ये पब्लिश कैथरीन महोदया ने नहीं करवाया, बल्कि इनके हस्बैंड मिडल्टन महोदया ने, महोदय ने करवाया। क्यों? क्योंकि उस समय कैथरीन महोदया का डेथ हो चुका था 1923 में। स्टोरी जो है आपको बता दूं मैं नॉर्मली कि ये स्टोरी जो है वो रिलेट करता है डेथ ऑफ अ सोल्जर, एक ऐसे सिपाही की जिसकी मृत्यु होती है वर्ल्ड वार the first में। ये भी ध्यान दीजिएगा, क्वेश्चन पूछ सकता है कि किस, अ, वार में, अ, किस वार पर डिपेंड है ये स्टोरी, तो ये वर्ल्ड वार फर्स्ट आप, अ, अपने जहन में रखे रहिएगा।
तो ये वास्तव में तो ये लिखा कहानी जो है वो सिपाही पर ही है, जो सिपाही जिसकी मृत्यु हो जाती है वर्ल्ड वॉर फर्स्ट में। लेकिन अगर हम बात करें रियलिटी की, ग्राउंड लेवल की, तो 1915 में मैंसफील्ड का जो छोटा भाई था ना, लेस्ली बीचैम्प, उसको मार दिया गया था जब वो ग्रेनेड ट्रेनिंग ड्रिल कर रहा था, जब वो सर्व कर रहा था ब्रिटिश एक्सपीडिशनरी फोर्स में, ये प्रेस सैलिएंट में जो कि बेल्जियम में है। तब जब वो बेल्जियम में इस फोर्स के तहत ग्रेनेड ट्रेनिंग ड्रिल में काम कर रहा था, तब उसकी डेथ हो गई थी। और उसी डेथ को यहाँ मेमोराइज किया इन्होंने, चूँकि उसका भी death world war the first में हुआ था जब वो 21 साल का था, 21 साल का था लेस्ली। इसलिए यहाँ पर उन्होंने एक ऐसे सिपाही को दिखाया है जो उसके भाई से मिलता जुलता हो और उसकी भी death world war the first में हो गई थी। तो चलते हैं स्टोरी के कुछ कैरेक्टर्स को जानने। उसके पहले हम थोड़ा सा और इम्पोर्टेंट चीज़ों को देख लें। ध्यान दीजिएगा, पॉइंट ऑफ व्यू ये इम्पोर्टेंट है। मैंने भी, मुझे भी अगर सच कहूँ आपसे तो मुझे भी पता नहीं था पॉइंट ऑफ व्यू के बारे में। एक बार नेट के एग्जाम में मैंने देखा इसको कि हाँ ये पॉइंट ऑफ व्यू भी पूछे जाते हैं। फिर मैंने इसको ध्यान से देखना शुरू किया और मैंने इसको भी जोड़ना शुरू किया स्टोरीज़ वगैरह में कि पॉइंट ऑफ व्यू क्या है। आप भी समझें इसको। पॉइंट ऑफ व्यू इसका जो है वो है थर्ड पर्सन ओमनिसेंट नरेटर, यानी इसमें थर्ड पर्सन कोई बोलता है। इसमें कोई कैरेक्टर जो है, कैरेक्टर ही सब डिस्क्राइब नहीं करता है कि मान लो इसमें एक कैरेक्टर है, वो कैरेक्टर ही सबके बारे में, अपने बारे में भी बताता है, सबके बारे में भी बताता है, वो पूरी कहानी वही खत्म करता है, तब तो वो फर्स्ट पर्सन हो जाता। लेकिन यहाँ पर जो नरेटर है महोदया, जो कैथरीन है, ये जो है ना, ये खुद नरेट करती हैं। ये फर्स्ट कैरेक्टर, सेकंड कैरेक्टर, अपने आप को ये फर्स्ट कैरेक्टर भी बना लेती हैं, सेकंड कैरेक्टर भी बना लेती हैं। यानी कि जो कैरेक्टर है इसमें मान लीजिए मिस्टर वुडीफील्ड है, ये खुद को मिस्टर वुडीफील्ड बना लेंगी और वुडीफील्ड की तरह ये बात करेंगी, उनकी तरह ये बर्ताव करेंगी, रोएंगी या हंसेंगी। और ये फिर सेकंड कैरेक्टर रैगी या जो भी वो कैरेक्टर्स, वो कैरेक्टर बन करके ये अपना जो है वो रोल प्ले करेंगी। तो ये थर्ड पर्सन माना जाता है जब जो स्टोरी का कैरेक्टर न बोल करके दूसरा कोई बोलता है तो। तो third person omniscient narrator, omniscient मतलब होता है सर्वज्ञ, हर जगह। क्योंकि जो राइटर है जो लिख रहा है इसको, या महोदया जो लिख रही हैं इसको, उन्हें तो सब कुछ पता है ना कौन कैरेक्टर कब क्या करने वाला है। तो वो ओमनिसेंट है, सर्वज्ञ है, हर कुछ हर जगह मौजूद, सब कुछ जानने वाली। तो point of view third person, ये याद रखिएगा। मेजर जो थीम्स है इसका वो है वॉर, चूँकि आपको पता है ये वर्ल्ड वॉर द फर्स्ट का है, तो वॉर इसका मेजर थीम है। ग्रीफ, चूँकि वर्ल्ड वॉर द फर्स्ट में ही कैथरीन महोदया के भाई की डेथ हुई या जो सिपाही का जिक्र किया गया इस स्टोरी में उसकी डेथ होती है, तो जाहिर सी बात है कि जब किसी की डेथ होती है, चोट लगने पर ग्रीफ होता है, तो डेथ होने पर तो जाहिर सी बात है कि ग्रीफ, तकलीफ, दुख ज़्यादा होने वाला है। तो ये थीम के रूप में है। लॉस, जब कोई अपना बिछड़ जाता है तो उससे बड़ा लॉस आपको पता होगा कि लाइफ में कुछ नहीं होता है। सामान की कीमत क्या वो तो फिर दोबारा आ जाएगी, वो लॉस प्रॉफिट वो होता रहता है। बट अपनों का लॉस जो होता है ना, इंसान का जो लॉस होता है, वो लॉस शायद बहुत बड़ा रोल क्रिएट करता है किसी एक के लाइफ में। ओवरऑल अगर हम थीम्स की बात करें तो डेथ इसका जो है वो मेन थीम है, death, how it conquers all. क्योंकि मृत्यु जो होती है ना, ये सब पर विजय पा लेती है। आप कितना भी भागना चाहो, कहीं भी भाग जाओ आप, किसी भी तरीके से कुछ भी कर लो आप, आप माइकल जैक्सन बन जाओ, अपने पर एक एक दिन में करोड़ों खर्च करो, लेकिन आप बच नहीं सकते डेथ से। इसमें भी ऐसा ही कुछ है कि डेथ से बचना चाहते हैं कुछ लोग, लेकिन बच नहीं पाते। तो ये मेजर थीम्स है इसके। हम चलते हैं स्टोरी को कंफर्म करने के लिए। उसके पहले जो इसमें कैरेक्टर्स हैं मेन, मेजर और माइनर सब, उनको कंफर्म करते हैं। तो जो ये कैरेक्टर हैं इनमें से एक है मिस्टर वुडीफील्ड और एक है the boss, जो यहाँ दिख रहा है आपको। मैं इसको थोड़ा इधर कर दूँ ताकि आपको, लेकिन तो वहीं जाएगा। चलिए, the boss, यहाँ दो मेन मेजर कैरेक्टर हैं। वैसे मेन कैरेक्टर the boss ही है, ये शुरू से अंत तक रहने वाला है, इसलिए the boss main character आपसे पूछा जाए who is the main character of the story, तो the boss, the boss आपका जो होगा वो मेन होगा। मिस्टर वुडीफुल के बारे में अगर बात करूँ मैं तो ये एक, इनको बार बार रिपीट किया गया है इस स्टोरी में ओल्ड ओल्ड के नाम से, लेकिन वास्तव में ये ओल्ड नहीं है, ये रिटायर्ड हैं, साठ साल से ऊपर, बीमार रहते हैं, अब भूलने की बीमारी इनमें है। इनकी देखरेख जो है इनकी वाइफ और एक लड़की जो है वो करती है, और वाइफ लड़की इनको कहीं जाने नहीं देते, सात के सात दिन घर में पैक रखते हैं, वहीं पर देखरेख होती है, क्योंकि ये जाते हैं भूल जाते हैं, कहीं किसी गली में गए भूल गए, पता चला इनका घर जो है वो छूट गया, कहीं और कहीं किसी जगह पहुंच गए। तो चूँकि लड़का नहीं है, इनके लड़के की डेथ हो चुकी है वर्ल्ड वॉर द फर्स्ट में, तो लड़की है, लड़कियां वैसे इनकी एक से ज़्यादा हैं, स्टोरी में लिखी है वन ऑफ द डॉटर्स, इसका मतलब है कि वो जो एक लड़की इनकी देख रेख करती है वो इनके पास है, बाकी लड़कियां या तो शादी हो चुका होगा या कहीं और रह रही होंगी। तो वाइफ और एक लड़की जो है इनकी सेवा करती हैं, देख रेख करती हैं और कहीं जाने नहीं देती सिवाय ट्यूसडे को। ये महोदय ट्यूसडे को जहाँ मन करता है वहाँ घूमते हैं, और नॉर्मली ये वहाँ जाते हैं जहाँ ये पहले काम करते थे अपने बॉस के पास। तो जहाँ ये काम, काम करते थे फर्म में, जो लंदन सिटी में एक फर्म था, वहाँ का ये मालिक था, बॉस था, उसके पास ये जाया करते थे, उससे गपशप करते, उसके साथ खाते पीते और फिर लौट आते अपने उसी छः दिन पिंजड़े में, जो छः दिन की पिंजड़े थे जहाँ पर ये कैद रहा करते थे महोदय। अगर हम बात करें बॉस की, तो बॉस जो है वो हेल्दी है, ठीक ठाक है, और ये पाँच साल बड़ा है वुडफील्ड से। यानी कि कहने के लिए ओल्ड ओल्ड आपको भी बताया मैंने कि वुडीफील्ड को ओल्ड कहा गया है, बट ये ओल्ड नहीं है, कम से कम the boss से तो ओल्ड नहीं है ये। बॉस पाँच साल बड़ा है इनसे। अगर इन महोदय की एज सिक्सटी होगी तो नॉर्मली इनकी सिक्सटी फाइव है, लेकिन फिर भी ये हेल्दी लगते हैं इनसे, क्योंकि इनमें ज़्यादा बीमारियां हैं, इनमें बीमारियां कम हैं, ये कम भूल भूलते हैं। नॉर्मली जैसे हम और आप भूल जाते हैं वैसे ये भी भूलते हैं, लेकिन ये महोदय जो हैं ये बहुत ज़्यादा भूलते हैं, इनके इन, इनके अंदर ये बीमारी आ चुकी है। ये महोदय जो है इस समय अगर स्टोरी अभी ना शुरू करके मैं थोड़ा सा और कैरेक्टर जो है वो उनको दिखा दूँ, फिर स्टोरी शुरू करता हूँ मैं। ये माइनर कैरेक्टर्स आने वाले हैं इसमें। मिसेस वुडीफील्ड, जिनका कोई रोल नहीं है स्टोरी में, बस ये देख रेख करती हैं। रैगी, ये वो लड़का है मिस्टर वुडीफील्ड का सिंगल इकलौता लड़का जिसकी डेथ हो चुकी है वर्ल्ड वॉर the first में 1915 में। ये है गर्ट्रूड। गर्ट्रूड जो है ये लड़की है वो मिस्टर वुडीफील्ड की, जो यहाँ पर उनके साथ रहती हैं, उनकी सेवा करती हैं। ये है मैसी, इसे मैसी बोलते हैं, मैके नहीं बोलेंगे। मैसी जो है ये मेन ऑफिस क्लर्क है बॉस के, जो the boss है ना उसके ऑफिस का मेन क्लर्क है मैसी। और एक मेन जो स्टोरी को यहाँ पर बताने वाला है the fly. The fly जो है वो सिंबॉलिक डिवाइस है ऑफ द स्टोरी, यानी कि ये सिंबॉलिक डिवाइस है, इसमें इसका सिंबलाइज्ड किया गया है, किस तरीके से किया गया है वो स्टोरी में हम कंफर्म करेंगे। तो चलते हैं हम स्टोरी को शुरू करते हैं। ट्यूसडे आ चुका है, मंगलवार का दिन है। मिस्टर वुडीफील्ड को मौका मिला जाने का, अपने बॉस से मिलने का। मिस्टर वुडीफील्ड आता है, बॉस के पास आता है। मुझे लगता है कि कई दिनों के बाद आया है, शायद पहली बार आया है तब से जब से ये छोड़ा है, ऐसा लगता ऐसा है। क्यों? क्योंकि the boss जो है वो वुडीफील्ड को जो है वो कुछ दिखाता है, कहता है देखो न्यू कारपेट देख लो, मैंने रेड कलर का कारपेट लगाया है, तुम थे तो कुछ अलग था, देखो यहाँ पर तुम आ, कुछ नए चीज़ों को देखो, वॉल वॉल देखो, मैंने कुछ नया इसमें कारीगरी किया, कुछ डेकोरेट किया है मैंने। उसके अलावा जो बॉस है वो न्यू कारपेट दिखाता है, अपने फर्नीचर जो नए नए आए हुए हैं उस फर्नीचर को दिखाता है, और इलेक्ट्रिक का हीटर रखा हुआ है, क्योंकि ये बात जो है ये 1921 की है, इसलिए उस समय इलेक्ट्रिक हीटर हर जगह नहीं होता था, तो इलेक्ट्रिक हीटर को दिखाता है, कहता है कि देखो ये नई नई चीज़ें तुम्हारे जाने के बाद से मैंने लाया। तो शो करता है, दिखाता है और खुश होता है मन ही मन कि वुडीफील्ड जो होगा वो भी इसकी प्रशंसा करेगा कि इसका बॉस जो है वो बहुत कुछ कर रहा है अपनी कंपनी के लिए, अपने ऑफिस के लिए, अपने लोगों के लिए। फिर वुडीफील्ड थोड़ी देर के बाद सोचता है, कहता है यार मैं कुछ कहना चाहता था पर मुझे याद नहीं आ रहा है कि क्या कहना चाहता हूँ मैं। The boss जो है वो कहता है कोई बात नहीं, रुको अभी तुम्हें याद आ जाएगा, चलो अच्छा ठीक है, एक काम करो अपनी मेडिसिन ले लो। अब ये सोचता है मेडिसिन, कौन सी मेडिसिन के बारे में बात कर रहा है ये द बॉस. अब द बॉस जो है वो अलमीरा तक जाता है और वहाँ से एक बॉटल लेकर के आता है और सामने रखता है और कहता है ये लो तुम्हारी दवा, ये है विस्की। हालांकि वुडीफील्ड और बॉस पहले पिया करते थे विस्की को, लेकिन जब से ये बीमार रहने लगे डॉक्टर ने इनको मना कर दिया है। लेकिन चूंकि बॉस के इंसिस्ट करने पर बॉस बड़ा है इनसे, इसमें कहा गया है स्टोरी में कि बॉस जो है वो वुडीफील्ड और मैसी के फादर के रूप में दिखाया गया है दोनों के लिए। तो एक फादरली अगर इंसान इंसिस्ट करता है कुछ काम करने के लिए तो सामने वाला मना कैसे करेगा, वो भी वो चीज़ जो वो बार बार पहले पिया करता था साथ में बैठ करके। तो मिस्टर वुडीफील्ड जो होते हैं और द बॉस जो होते हैं वो एक दूसरे को चीयर्स करते हैं और पीना शुरू करते हैं। कुछ देर पीने के बाद जो बॉस होता है वो अपने बारे में बताता है, लोगों के बारे में बताता है, अपने काम के बारे में बताता है। अचानक से मिस्टर वुडीफील्ड जो है, वुडीफील्ड को कुछ याद आता है और वो कहते हैं हाँ मुझे याद आ गया, एक्चुअली ना मेरी लड़की जो है, जो मैंने आपको बताया गर्ट्रूड, ये कहते हैं बॉस से कि मेरी जो लड़की है ना गर्ट्रूड, वो अभी फ़िलहाल बेल्जियम गई थी कुछ समय पहले। वहाँ उसने रैगी, रैगी जो इसका लड़का था, वहाँ रैगी के ग्रेव यानी कि कब्र तक वो गई थी। फिर कब्र तक चूंकि पहुँच गई थी रैगी के, तो पास में तुम्हारे बेटे का भी कब्र था। यहाँ ध्यान दीजिएगा, मिस्टर वुडीफील्ड और the boss दोनों के बेटे the world war the first के दौरान दोनों मारे गए थे, दोनों के बेटे मारे गए थे। इनका चूँकि नाम नहीं है, नाम का जिक्र नहीं किया गया है, इनको the boss ही कहा गया है, इसलिए इनके लड़के का भी कोई नाम नहीं है। मिस्टर वुडीफील्ड के लड़के का नाम रैगी है। तो यहाँ ये ध्यान दीजिएगा, दोनों के लड़के जो हैं वर्ल्ड वार द फर्स्ट में मारे जा चुके हैं। तो मिस्टर वुडीफील्ड जो है वो कहते हैं कि मेरी लड़की वहाँ गई थी, तो चूँकि उसने मेरे लड़के की कब्र तक जब वो गई तो तुम्हारे लड़के की कब्र तक भी वो चली गई। वहाँ उसने देखा कि वहाँ के जो लोग हैं, जो कर्मचारी हैं, जो देख रेख करते हैं कब्रों की ना, वो बड़ी साफ़ सफाई रखते हैं, बड़ी अच्छी देख रेख करते हैं वो। इतना कहना क्या हुआ मिस्टर वुडीफील्ड का, तब बॉस जो है वो परेशान हो गया। वो अपने बेटे के बारे में सोचकर उदास नहीं होना चाहता था, पर वो अपने सर को झुका लेता है और ऐसा फील होता है इसे कि मानो ये रो पड़ेगा। मिस्टर वुडीफील्ड जो होते हैं the boss को इस कंडीशन में छोड़ करके चले जाते हैं वहाँ से। इनका काम बन चुका, पता नहीं इनका काम ये था या वास्तव में ये कहना चाहते थे, दिल नहीं दुखाना चाहते थे, लेकिन अब इनको शायद अकेलेपन की ज़रूरत थी उस समय, इसलिए मिस्टर वुडीफील्ड जो है वो वहाँ से चले जाते हैं। बॉस जो है वो अपने बेटे के बारे में नहीं सोचना चाहता। उसने प्रॉमिस किया हुआ है अपनों से, लोगों से कि वो अब नहीं रोएगा, क्योंकि वो शुरुआत में बहुत रोता था, बहुत रोता था, मतलब बहुत रोता था, सोचता था कि मैं रो करके ही मर जाऊंगा, इसलिए ये रोना बंद कर दिया था। लेकिन आज जैसे ही मिस्टर वुडीफील्ड ने याद दिलाया, ये परेशान हो गया। बॉस जो है अब सोचता है कि अब वो करे क्या। अचानक से वो मैसी को बुलाता है, मैसी को आवाज़ देता है और कहता है कि सुनो मैसी, मुझे कोई डिस्टर्ब ना करे अब, इसलिए किसी को अंदर आने की इजाज़त मत देना, मतलब किसी को अंदर मत भेजना जब तक मैं ना कहूँ। अब ये महोदय जो हैं अकेले पड़ जाते हैं, ये बैठे हुए होते हैं कुर्सी पर, दीवार की तरफ अचानक से इनका ध्यान जाता है। दीवार की तरफ अगर आप देखें तो ये एक तस्वीर टंगी हुई है जो इनके लड़के की है, इसे निहारते हैं। ये आज का पिक नहीं है, छः साल पहले का है। ये उस समय का है जब इनका बेटा जो था जीवित था, उसकी डेथ हुई, उसके बाद ये फ़ोटो इनके खुद के कैबिन में लगाई गई, वर्ल्ड वार फर्स्ट में जो मारा गया था। अब वो याद करना शुरू करता है, अपने हाथों से अपने चेहरे को, अपने फेस को ढक लेता है और सोचता है, कहता है छः साल, छः साल बीत चुके हैं, कितनी जल्दी से बीत जाते हैं ना ये साल। वो लड़का जो वर्ल्ड वार के एक साल पहले मेरे साथ बिजनेस सीख रहा था, मेरे साथ काम कर रहा था, मैं सोचता था कि मैं उसे हैंड ओवर कर दूंगा, बहुत हो गया मेरा काम, अब नहीं कर सकता मैं ये सब, इसलिए मैं उसको सिखा रहा था। मेरे साथ वो ट्रेंड हो रहा था, मेरे साथ वो ट्रेन से वापस घर जाता, साथ में दिन भर बैठ करके हम बातें करते, काम करते। अपने स्टाफ से वो बहुत घुल मिल चुका था। वो मैसी से भी ज़्यादा फेमस हो गया था और समझदार हो गया था अपने पूरे के पूरे स्टाफ में। यानी कि मैसी जो ज़्यादा समझदार माना जाता था अपने स्टाफ में माना जाता है, उससे भी ज़्यादा समझदार, उससे भी ज़्यादा फैमिलियर और फेमस हो चुका था इसका लड़का। अब इतनी बातें सोच रहा होता है, फिर वो सोचता है कि इतना समझदार बच्चा था कि मैं उसको कहता था सिंपल स्प्लेंडिड। एक्चुअली ये जो महोदय हैं इनकी एक हैबिट ऑफ सेइंग थी, ये बार बार कहा करते थे, ये लाइन आपको याद होना चाहिए, what is the habit of habit of saying of mister the boss. तो ये नॉर्मली सिंपल स्प्लेंडिड कहा करते थे, तो ये अपने बेटे को कहते थे सिंपल स्प्लेंडिड, यानी कि वो इतना समझदार था, फेमस था उसके कारण। अचानक से एक दिन ऐसा हुआ कि मैसेज जो है वो टेलीग्राम लेकर के हाथ में आया, रुआ से मुंह से, और आकर के इनके हाथ में पकड़ाया। महोदय ने जब उसको पढ़ा लगा इनकी ज़िंदगी की एक एक तार टूट चुकी है, बर्बाद से हो गए, सारे सुख सारे सपने जो थे वो खाक हो गए जब इन्होंने वो टेलीग्राम पढ़ा। यानी कि वो समय था जब इनके लड़के के डेथ का टेलीग्राम पहुंचा था इनके हाथ में। अब ये महोदय बहुत बहुत अपने आप को रोकते हैं, लेकिन ये रोने लगते हैं। अब अपना हाथ फेस से हटाते हैं ये। अब ये कंफ्यूज हैं, अब ये करें तो क्या करें। तभी अचानक से ये देखते हैं सामने कि इनका जो इंक पॉट होता है उसमें एक छोटी सी फ्लाई जो है वो पड़ी हुई है। अब ये सोचते हैं कि ये इसमें तड़प रही है, मैं क्या करूं। तड़प देखिएगा, ये तड़प न केवल फ्लाई उस इंक पॉट में कर रही है, बल्कि ये भी तड़प रहे हैं, ये भी एक कमरे में बैठ करके तड़प रहे हैं, संघर्ष कर रहे हैं अपने आप को बाहर निकालने के लिए। जैसे कि वो मधुमक्खी या वो मक्खी जो है, सॉरी वो फ्लाई है, मक्खी है, जैसे वो अपने आप को बाहर निकालना चाहती है इस परेशानियों के समुद्र से, इंक से, वैसे ये भी अपने आप को बाहर निकालना चाहते हैं ये गमों के समुद्र से, क्योंकि बहुत हो चुका रोना धोना, बहुत परेशान हो चुका है ये व्यक्ति। लेकिन फिर भी न मक्खी निकल पा रही बाहर, न ये निकल पा रहे हैं अपने इस सपनों के या इस अरमानों के या इस अपने बच्चे की यादों से। फिर से अचानक से इनको ध्यान आता है कि जो पास में रखा हुआ होता है एक ब्लॉट पेपर, ये ब्लॉट पेपर जो है ये मैसी से मंगवाते हैं और ब्लॉट पेपर से ये उसको निकाल के बाहर कर देते हैं, यानी कि ये महोदय जो है बाहर कर देते हैं मक्खी को और उस पेपर पर रख देते हैं एक पिन की टिप की मदद से। जो पेन की टिप होती है उसकी मदद से ये बाहर निकाल करके पेपर पर रख देते हैं। अब जो है वो फ्लाई खुद को ड्राई करने की सोचती है, यानी कि ये जो फ्लाई है वो अपने आप को सुखाने की कोशिश करती है ताकि इंक सूख जाए और वो उड़ने के काबिल हो जाए। पहले तो वो बहुत संघर्ष करती है, बहुत स्ट्रेंथ से अपने आप के इंक को सुखाती है, लेकिन जैसे जैसे सूखने लगता है इंक, जैसे जैसे उसका संघर्ष काम करने लगता है, वैसे पता नहीं क्या दिमाग में होता है the boss के कि वो एक और बूंद अचानक से वो इंक से उस पेन से बूंद एक लेता है और वो फिर से सोचता है कि मैं फिर से गिरा कर देखूं, ये तो उड़ जाएगी अभी, इसलिए फिर से गिरा कर देखूं मैं। एक बूंद फिर से गिरा देता है। जैसे ही वो बूंद गिरता है उसके ऊपर फिर से वो संघर्ष करना शुरू करती है, लेकिन पिछली बार की अपेक्षा थोड़ा कम, क्योंकि पिछली बार पूरा स्ट्रेंथ से ये संघर्ष कर रही थी कि अब तो मैं बाहर आ चुकी हूँ, अब हो सकता है कि मेरे संघर्ष जो है वो मेरे साथ हों और मैं इसको सुखा करके इस इंक को और मैं बाहर निकल जाऊँ इस, इस परेशानियों से, इस संघर्ष से, इस जो भी परेशानियाँ इसके इर्द गिर्द हो रही हों उस तकलीफ़ों से। लेकिन जैसे एक बूंद फिर से गिरा, अब ये फिर से परेशान हो गई, लेकिन अब अब इतनी स्ट्रेंथ नहीं बची है कि उतने ही जोश से फिर से ये अपने आप को सुखाए, लेकिन फिर भी ये कोशिश कर रही है। ये बंदा देख रहा है, ये सोच रहा है कि इसकी छट छटपटाहट वैसी है जैसे कि the boss की है। बॉस भी छटपटा रहा है, वो भी बाहर आना चाहता है, लेकिन लगता है मानो कि किसी ने गमों का इंक उस पर फिर से डाल दिया, फिर एक गम, फिर एक गम। अभी मिस्टर वुडफील्ड ने वो गम इसके ऊपर उड़ेल दिया है, एक बूंद इंक का। तो अब फिर से वो गम में आ चुका है जो वो भुलाना चाहता था, जो छः साल बीत चुका था रोते गाते, लेकिन आज फिर से वो याद आ गया, वो तरोताज़ा हो गया, वो कुरेद दिया उस मिस्टर वुडीफील्ड ने उसके गमों को, वैसे ही जैसे कि ये इस समय मक्खी के साथ कर रहे, एक बूंद और डाल करके। मक्खी तड़पती है, छटपटाती है और फिर से अपने आप को सुखाने की कोशिश करती है। जैसे जैसे धीरे धीरे उसकी छटपटाहट जो है वो कम होती है, उसकी जो आ, आ, जो लगी हुई होती है इंक आसपास पंखों पर वो भी कम होने लगती है, क्योंकि संघर्ष के साथ साथ इंक जो है वो हटने लगते हैं। लेकिन पता नहीं फिर से क्या दिमाग में आया बंदे के, अब वो आखिरी बार सोचता है मैं एक और बूंद डालूंगा इस पर। इस बार उसका स्ट्रगल लगभग कम हो जाता है, हल्की सी छटपटाहट और फिर एक लंबी खामोशी, और फिर ये फ्लाई जो है वो मर जाती है। दोनों दुख से बाहर निकलने निकलना चाहते हैं, दोनों संघर्ष करना चाहते हैं, जैसे कि ये इंक से संघर्ष करती है वैसे ये गम से संघर्ष करते हैं। अब ये सोचता है कि अगर ऐसे ही मैं गमों के तले रहा तो एक के बाद एक गम आते रहेंगे और मैं ऐसे ही मर जाऊंगा जैसे कि ये मधु, जैसे ये मक्खी मरी है। इसलिए ये बंदा जो है ये सोचता है कि अब वो ऐसा नहीं करेगा, अब वो गम में नहीं रहेगा, अब वो रोएगा नहीं।
अब वो फ्लाई की राह पर नहीं चलेगा, इसलिए उसने डिसाइड किया कि वो इस मरी हुई डेड को, यानी कि डेड बॉडी को आप कह सकते हो फ्लाई के, उठाता है और वो डस्टबिन में डाल देता है, फेंक देता है, और जिस पेपर पर वो रखी हुई होती है उसको भी फेंक देता है, मानो कि जैसे कि उसने गमों को भी फेंक दिया है उठा करके डस्टबिन में। अब, अब वो पॉजिटिव अप्रोच से खड़ा होता है, उठता है, इधर उधर झांकता है, देखता है। अब वो सोचता है कि मैं सोच क्या रहा था, आखिर जब मैंने फ्लाई को देखा, फ्लाई का ये जो स्टोरी शुरू हुआ मेरे माइंड में, फ्लाई से पहले क्या सोच रहा था, लेकिन इस बंदे को भी अब याद नहीं आ रहा है कि ये अपने लड़के के डेथ के बारे में सोच रहा था। तो इस समय ये भूल चुका है। यहाँ, अ, राइटर ये कहना चाहती है कि वास्तव में ये भूला नहीं है, बल्कि इसने भुला दिया है, क्योंकि ये सारे गमों को पीछे छोड़ दिया है। अब ये आगे बढ़ता है। इस तरीके से स्टोरी खत्म होती है। आशा है आपको स्टोरी समझ में आई होगी। अगर आपको कोई परेशानी होगी तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर पूछ लीजिएगा। Thank you for watching the video.